नमस्ते दोस्तों, Life Dhamaal चैनल में आप सभी का फिर एक बार स्वागत है। वैसे ही आपको हम दिल से शुक्रिया कहना चाहते हैं क्योंकि आपने पिछले वीडियो को ढेर सारा प्यार दिया, बहुत सारे कमेंट किए, वीडियो को लाइक किया, शेयर किया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी किया। हम आपके लिए ऐसे informative videos, food related, travel related और मोटिवेशनल वीडियोस लेकर आने वाले हैं। तो चलो चलते हैं आज के वीडियो की ओर। तो आज हम आए हैं Sion Killa देखने के लिए, जिसे शिवाजी किला भी कहा जाता है। तो यहाँ शुरुआत में हमें एक वाटरफॉल देखने को मिलता है जो अभी फ़िलहाल पानी की कमी से बंद है। और यहाँ कुछ रूल्स रेगुलेशन दिए गए हैं जो हम यहाँ घूमने के लिए आते हैं तो क्या करना क्या नहीं करना, यहाँ पढ़कर हम देख सकते हैं। तो कहीं सीढ़ियाँ हमें चढ़ना पड़ता है किले के और जाने के लिए करीबन दो सौ सीढ़ियाँ चढ़कर हम वहाँ पहुँच जाएंगे। तो यहाँ लेफ्ट साइड में हमें किला देखने को मिलता है। तो देखिए कितना खूबसूरत किले का जो नज़ारा देखने को मिलता है। तो आइए हम ऊपर की ओर जाते हैं। यहाँ एक वाटर हार्वेस्टिंग का बहुत अच्छा उदाहरण हमने देखने को मिला, तो हम आपसे शेयर करना चाहते हैं। एक कुएं के आकार का एक टैंक जैसा बनाया गया था और उस वक्त भी वाटर हार्वेस्टिंग, पानी का जो स्टोरेज किया जाता था पहाड़ के ऊपर, और ये पानी रोज़मर्रा कामों के लिए भी इस्तेमाल किया जाता था। ये हमें बहुत अच्छा उदाहरण देखने को मिला। ये देख सकते हैं आप जो कुएं जैसा यहाँ बनाया गया है। तो बहुत अच्छी बातें हम यहाँ आकर सीख सकते हैं, देख सकते हैं। तो आप ज़रूर आइएगा और ये किले को आप नज़दीकी से देख सकेंगे। तो देखिए कितने मजबूती से दीवारें खड़ी हैं, करीबन साढ़े तीन सौ साल पहले से ये यहाँ खड़े हैं।
आपके मन में कुछ सवाल आए होंगे कि शायद आप यहाँ कैसे पहुँच सकते हैं। तो ये आ, Sion किला करीबन Sion स्टेशन से करीबन पाँच सौ मीटर की दूरी पर है, तो करीबन पाँच से दस मिनट वॉकिंग डिस्टेंस में है। तो आप स्टेशन से उतरकर आप पाँच दस मिनट के अंदर यहाँ पहुँच पाएंगे। और यहाँ आने का सही वक्त होगा कि आप सुबह आ सकते हैं। ये इसका गेट जो है ये छः बजे सुबह से लेकर साढ़े दस बजे तक खुला होता है और शाम को साढ़े चार बजे से शाम के साढ़े छः बजे तक भी खुला रहता है। तो आप इस वक्त आ सकते हैं। हम आपको रिक्वेस्ट करेंगे कि आप सुबह आएंगे तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि आपका एक्सरसाइज भी होगा, बिना धूप से आप इस किले को देख सकेंगे और उस वक्त यहाँ भीड़ भी नहीं होती है। तो आप कोशिश कर सकते हैं कि सुबह के वक्त आकर इसका पूरा किले का देखने का आनंद मज़ा ले सकते हैं। बहुत सारे आप फ़ोटो भी यहाँ खींच सकते हैं, बहुत अच्छा यहाँ नज़ारा है। हमने इस किले के बारे में जानकारी हासिल करने की कोशिश की ताकि आपको हम अच्छी तरह से इसका हिस्ट्री के बारे में पता लगवा दें, लेकिन इसका हिस्ट्री हमें कहाँ पर भी नहीं मिला। खास होकर हमने यहाँ पुरातत्व विभाग है, कार्यालय है, उसको भी विज़िट किया, लेकिन उन्होंने हमें कुलाबा लाइब्रेरी में जाकर कुछ किताबें पढ़ने की सलाह दी, लेकिन कोविड के चलते हम वहाँ पहुँच नहीं पाए। तो हम नेक्स्ट टाइम इसके बारे में डिटेल वीडियो ज़रूर बनाएंगे और आपको इसके बारे में और जानकारी देने की कोशिश करेंगे। लेकिन हम इतना जानकारी हासिल कर पाए कि, कि इस किले का निर्माण करीबन साढ़े तीन सौ साल पहले यानी सोलह सौ उनहत्तर से लेकर सोलह सौ सतहत्तर, ये नौ साल के दरमियान उस वक्त के मुंबई के तत्कालीन गवर्नर जेराल्ड अडियर द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन के तहत करवाया गया था। तो ये निर्माण सोलह सौ उनहत्तर के दरमियान ये किया गया। जब हम नीचे की ओर आते हैं तो हमें यहाँ Pandit Jawaharlal Nehru Udyan दिखाई देता है और बहुत अच्छी तरह से इसको मेंटेन किया गया है। बहुत सारी हरियाली है, बैठने के लिए भी सुविधा है, बच्चों को खेलने के लिए भी बहुत अच्छे सुविधा है। बहुत सारे कुछ इंस्ट्रूमेंट यहाँ लगाए गए हैं ताकि बच्चे इस गार्डन में आके मज़ा ले सकते हैं। तो आप ज़रूर आइएगा, लेकिन हम फिर से आपको रिक्वेस्ट करेंगे कि आप सुबह आएंगे तो शायद आपको भीड़ कम मिलेगा, बहुत अच्छा यहाँ हवा भी रहता है, तो आप सुबह तो ये देखिए किस तरह से यहाँ बच्चों को खेलने के लिए यहाँ ये बनाया गया है। तो आप ज़रूर यहाँ आपके बच्चों को भी लेकर आ सकते हैं।
तो आप ज़रूर बताइएगा कि हमारा आज का वीडियो आपको कैसे लगा। आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आइए हम मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया इन्फॉर्मेशन लेकर। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।